नमस्कार दोस्तों, Nalanda Academy से मैं महेंद्र Shukla और आज दोस्तों पुनः इतिहास की सीरीज के अंतर्गत अपन पढ़ने आए हैं प्राचीन भारत और प्राचीन भारत में मगध साम्राज्य का उत्कर्ष। दोस्तों पिछली क्लास में अपन लोगों ने देखा था कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपद और दस गणराज्य दोस्तों अपन ने क्या है देखे थे। तो सोलह महाजनपद और दस गणराज्य अपन ने देखे, तो हाँ थोड़ा सा आ, हम आपको दस गणराज्यों में बेट द्वीप के ब्राह्मण <coughs> बता गए थे। वहाँ दोस्तों बेट द्वीप के ब्राह्मण की जगह अपन लोगों को केशपुत्र के कालाम कर लेना है, बाकी आपके पूरे दस गणराज गणराज्य आपके क्लियर हैं। वहाँ आपको बताएंगे ये बेट द्वीप के ब्राह्मण उन आठ आपका गणराज्यों में थे जिन लोगों ने मिल करके क्या किया था, गौतम बुद्ध के अस्थि अवशेषों को बांटा था। वहाँ चर्चा होगी, वो यहाँ कनेक्शन मिल गया था। तो बेटद्वीप के ब्राह्मण की जगह <coughs> केशपुत्र के कालाम आप कर लीजिए। आ जाएं दोस्तों, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध साम्राज्य का उत्कर्ष आप लोगों को पढ़ना है। यहाँ दोस्तों थोड़ा सा आपको बता दें, ये जो मगध था, पहली बात तो ये है, ये जो एरिया था ये था आपका ये दक्षिण बिहार। ध्यान कीजिए, ये दक्षिणी बिहार। चलिए ये हो गया। यहाँ दोस्तों इस मगध का जो आपका सबसे पहले जो आपका उल्लेख आया है ये आपका ये अथर्ववेद में आया है। अथर्ववेद में क्या है दोस्तों, ये सर्वप्रथम इसका उल्लेख आया है। सर्वप्रथम क्या है, उल्लेख आया है। आपको दोस्तों सबको मालूम है कि महाभारत काल में मगध का शासक एक जरासंध की चर्चा हुई है, जिससे भीम का क्या हुआ था, द्वंद्व युद्ध हुआ था। और उस समय <coughs> इस साम्राज्य की जो राजधानी थी वो गिरिव्रज थी। थोड़ी देर से चर्चा कर रहे हैं अपन लोग। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन ये आता है कि ये मगध <coughs> दक्षिणी बिहार किस क्षेत्र में। तो दोस्तों ये जो एरिया दिख रहा है आपको, ये वाला एरिया यहाँ, ये आपका क्या था, ये मगध क्षेत्र क्या है दोस्तों, ये था। मैप के हिसाब से क्या करेंगे अपन पढ़ेंगे तो बेहतर तरीके से आपको समझ में भी आएगा। ये यहाँ था आपका। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें, इसके जो उत्तर में है, ध्यान रहे, उत्तर में, उत्तर में दोस्तों गंगा नदी, इसके दक्षिण में, दक्षिण में आपको बता दें ये विंध्य पर्वत श्रेणियाँ, पश्चिम में, पश्चिम में आपको बता दें ये सोन नदी, पश्चिम में क्या था आपका ये <coughs> सोन नदी, और दोस्तों ये पूर्व में, पूर्व में आपको बता दें ये चंपा नदी। इस प्रकार से क्या है ये भौगोलिक सीमा के अंतर्गत उस समय था आपका ये सोलह महाजनपदों के अंतर्गत जो मगध अपने पड़ा था दोस्तों। तो ये है यहाँ दोस्तों ये <coughs> जो मगध के उत्तर में यहाँ गंगा नदी, गंगा नदी के दक्षिण में मगध, यहाँ इसके पश्चिम में सोन नदी जो आपके मध्य प्रदेश से निकल निकल के फिर गंगा मिलती है। यहाँ पूर्व में इसके चंपा नदी थी दोस्तों, और क्या कहें आपका दक्षिण में विंध्य पर्वत वगैरह श्रेणियाँ क्या है थी। तो इस प्रकार से क्या है ये आपका ये दक्षिणी बिहार, बिहार में मगध था। और ये अथर्ववेद में दोस्तों आपको बता दें मगध के लिए व्रात क्षत्रिय शब्द एक आया है। व्रात क्षत्रिय शब्द आपका क्या है ये आया है अथर्ववेद में, व्रात क्षत्रिय। ये थोड़ा सा देखिएगा। अच्छा, अब यहाँ ये क्वेश्चन आता है आपका कि मगध साम्राज्य का जो <coughs> उत्कर्ष हुआ तो इससे संबंधित आपके कितने वंश, वंश आपके क्या है संबंधित है, तो उनको भी थोड़ा सा क्या करें देखेंगे। पहली बात तो ये जो मगध का उत्कर्ष है ये अपन लोग लगभग पाँच सौ चालीस से दोस्तों करेंगे तीन सौ बाईस, तीन सौ बाईस बीस तक है दोस्तों यहाँ करेंगे। फिर तीन सौ बाईस से सब जानते हैं मौर्य वंश स्टार्ट हो जाता है। अगर मौर्य वंश को भी लेते हैं तो फिर एक सौ चौरासी बीसी तक क्या है आपका ये चलता है। चलिए दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ ही आ जाए अपन लोग कि ये मगध, ये मगध का संस्थापक कौन था, ये थोड़ा सा क्या है ध्यान करना है। मगध का संस्थापक कौन था दोस्तों, यह मगध का संस्थापक में अपन करेंगे ये बृहद्रथ था। कौन था? बृहद्रथ। अब यहाँ <coughs> दोस्तों इस समय आपको लगातार दो क्लासों में बृहद्रथ तीन जगह मिलेंगे। एक तो मगध का संस्थापक जो था बृहद्रथ, वो भी आपका नाम, राजा का नाम बृहद्रथ था। इसके अलावा बिंबिसार की एकमात्र जो विजय थी अंग विजय, अंग विजय के समय वहाँ अंग का राजा भी बृहद्रथ था। और बाद में दोस्तों यहाँ मौर्य काल का, मौर्य वंश का अंतिम शासक भी क्या था दोस्तों, बृहद्रथ था, जिसे पुष्यमित्र शुंग ने उसको मार करके शुंग वंश की क्या है आपकी स्थापना की थी। चलिए दोस्तों तो पहला क्वेश्चन ये है, ये तो आपका हो गया मगध क्षेत्र कहाँ था आपका, ये दक्षिणी बिहार में था, ये हमने सीमाओं से बांध दिया, सर्वप्रथम उल्लेख आपका अथर्ववेद में दोस्तों क्या है आया है इसका। फिर इसके बाद मगध का संस्थापक कौन था आपका, ये बृहद्रथ था। इसके बाद फिर आपका यहाँ आपको थोड़ा सा बता दूं दोस्तों मगध साम्राज्य के बारे में जो आपका वर्णन मिलता है ये वायु पुराण मिलता है। <coughs> वायु पुराण के अलावा आपका ये बौद्ध और जैन ग्रंथों में दोस्तों क्या मिलता है इसका उल्लेख मिलता है। और बाद में नंद वंश के बारे में थोड़ा सा ये विदेशी लेखक कर्टियस और डियोडोरस वगैरह क्या करते हैं उसका वर्णन आपका ये करते हैं। तो मगध का संस्थापक बृहद्रथ। लेकिन अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक, दोस्तों थोड़ा सा शब्दावली में क्या करिए ध्यान दीजिए। अगर आ जाए आया है मगध साम्राज्य का, ये अगर वास्तविक संस्थापक आ जाए तो दोस्तों वास्तविक संस्थापक में क्या करेंगे, फिर आप लोगों को करना ही पड़ेगा, वो है आपका ये बिंबिसार। कौन है? बिंबिसार। चलिए, मगध संस्थापक बृहद्रथ <coughs> और मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? बिंबिसार था। यहाँ आपको बता दें, इस मगध साम्राज्य के उत्कर्ष में जो वंश हुए हैं दोस्तों, उस वहाँ पे कई वंश हैं, तो उनके बारे में थोड़ा सा क्या है, हल्की सी चर्चा आ जाए तो यहाँ सबसे पहले करेंगे अपन लोग ये हर्यंक वंश। हर्यंक वंश के बाद आएंगे दोस्तों अपन लोग शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश के बाद आ जाएंगे अपन लोग ये नंद वंश। ये तो ये तीन वंश क्या है विशेष रूप से करेंगे, बाद में मौर्य आ जाएंगे। यहाँ हर्यंक वंश में स्वाभाविक है, कोई भी दोस्तों शासक होता है तो इस का पहला और अंतिम शासक क्या है दोस्तों अपन को थोड़ा करना पड़ता है। चलिए, तो ये हर्यंक वंश का जो संस्थापक था वो था आपका ये <coughs> बिंबिसार। कौन था? बिंबिसार। दोस्तों कभी कभी बिंबिसार और बिंदुसार में कंफ्यूज हो जाते, तो बिंदुसार आपको बता दें ये अशोक के पिता थे, जो मौर्य वंश में थे, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनके पुत्र हो गए हैं बिंदुसार। यहाँ हर्यंक वंश का संस्थापक है बिंदुसार। तो ये दोस्तों ये पहला शासक है, पहला है। इस हर्यंक वंश का जो अंतिम शासक करेंगे दोस्तों वो है आपका ये नागदशक। नागदशक नॉर्मली है आपके ये दोस्तों अंतिम है। यहाँ शिशुनाग वंश का जो पहला शासक है वो दोस्तों शिशुनाग ही है, जिसने नागदशक को क्या है दोस्तों ये हराया था। और यहाँ <coughs> आपका जो अंतिम शासक है ये आपका नंदीवर्धन है, नंदीवर्धन है। <coughs> इसके बाद, बाद आपका ये नंद वंश का पहला था आपका ये महापद्म नंद, नंद वंश नौ हो गए हैं। और अंतिम था दोस्तों घनानंद। कौन था? घनानंद था। तो चलिए दोस्तों ये मगध साम्राज्य का अपन क्या करें उत्कर्ष के बारे में पढ़े। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें जो हर्यंक वंश था, ये हर्यंक वंश आपका ये 540 से दोस्तों 412 बीसी तक क्या है दोस्तों ये चलता है। ये <coughs> जो शिशुनाग वंश है ये आपका 412 से 344 बीसी तक क्या है दोस्तों ये चलता है। और इसके बाद फिर क्या है जो नंद वंश है ये 344 से 322 बीसी तक क्या है दोस्तों ये नंद वंश का क्या है आपका ये शासन चलता है। तो ये तो नॉर्मली <coughs> अपन लोगों ने क्या किया, तीनों वंशों के बारे में थोड़ा सा देखा है क्रम। इन सभी वंशों के संस्थापक, अंतिम शासक, संस्थापक, अंतिम शासक, संस्थापक और अंतिम शासक। और ये दो क्लासों में आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, ये मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपका अच्छे बेहतर तरीके से क्या आपका हो जाए और बढ़िया मैपिंग तरीके से करेंगे आप लोग। हमारे साथ आप बनी रहिए, हम आपको बिल्कुल गारंटी देते हैं कि आप हमारे साथ में अंत तक बने रहिए, बड़ा मज़ा आएगा और अच्छे से आपको बेहतर तरीके से क्या है दोस्तों ये समझ में आएगा। तो <coughs> चलिए दोस्तों, यहाँ आपका ये मगध का संस्थापक बृहद्रथ हो गया। मगध साम्राज्य का <coughs> वास्तविक संस्थापक क्या हो गया? बिंबिसार हो गया। और क्वेश्चन ये है, मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस वंश के नेतृत्व में हुआ पहले? तो हर्यंक वंश के नेतृत्व में हुआ। किस राजा के नेतृत्व में स्टार्ट हुआ? तो बिंबिसार के क्या है नेतृत्व में क्या है आपका ये स्टार्ट हुआ। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले अपन लोग आते हैं अब हर्यंक वंश। हर्यंक वंश, ये जो हर्यंक वंश है आपका 540 से 412 बीसी तक क्या है दोस्तों ये रहेगा। यहाँ जो हर्यंक वंश में <coughs> अपन लोगों को पढ़ना है दोस्तों, शासकों के बारे में पढ़ना है, तो ये हर्यंक वंश के शासकों में सबसे पढ़ेंगे अपन लोग बिंबिसार। बिंबिसार के बाद दोस्तों आ जाएंगे अपन लोग अजातशत्रु। अजातशत्रु के बाद आ जाएंगे दोस्तों अपन लोग उदयन। उदयन के बाद आ जाएंगे दोस्तों अनिरुद्ध, फिर मुंडक, फिर दोस्तों नागदशक। नागदशक। तो ये आपका क्या है, ये पहला हो गया और अंतिम हो गया। तो ये दोस्तों ये पहला है और आपका क्या है, ये अंतिम है। यहाँ दोस्तों आपको बता दें इनका शासनकाल <coughs> नहीं आता, हाँ बस इतना आता है कि बिंबिसार ने कितने वर्षों तक शासन किया, तो पुराणों के अनुसार बिंबिसार ने बावन साल तक शासन किया। इसके लिए भी आता है आपका महापद्म ने कितने साल तक <coughs> शासन किया, तो इसमें मिलता है बाईस साल तक दोस्तों क्या है इसने शासन किया। देखेंगे अपन लोग सबके बाद में क्या है थोड़ा थोड़ा बढ़िया क्या है परीक्षा के हिसाब से क्या है चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ जो मैप में अपन लोग <coughs> देख रहे हैं, यहाँ ये जो यहाँ बिंदु रखा है हमने पहले से कुछ करके रखा है, यह दोस्तों ये अवंती है। यहाँ दोस्तों आपका वत्स है, यहाँ आपका ये वैशाली है, यहाँ दोस्तों ये बाद में चर्चा करेंगे पाटलिपुत्र है, यहाँ दोस्तों ये ये गिरिव्रज है, यहाँ आपका ये राजगृह है। इनकी सबकी चर्चा होना है आज। यहाँ आपका ये कौशल है, यहाँ दोस्तों ये मद्र है, मद्र पंजाब। आइए, तो ये कुछ कोशिश की है ताकि यहाँ पर लोग अभी <coughs> पढ़ेंगे तो आपको ये क्लियर हो जाए कि ये कौन सा क्षेत्र क्या है आपका, ये कहाँ था। आइए दोस्तों बिंबिसार।
बिंबिसार में क्या करना है, सबसे पहले यहाँ आ जाए कि बिंबिसार ने कब से कब तक शासन किया दोस्तों, तो याद हो जाए तो ठीक है, ज़्यादा टेंशन लेना है। 540 से आपका ये चार सौ बानवे बीसी तक क्या है दोस्तों, ये बिंबिसार का क्या है बायोडाटा है। इन्होंने <coughs> इतने समय तक क्या है ये आपका ये शासन किया। ये इनके पिता का नाम दोस्तों ठीक है परीक्षा में नहीं आता, लेकिन आपका ये भट्टी आपका क्या है एक आता है कि पिता के नाम क्या है, पिता कौन थे आपके, ये भट्टी थे। यहाँ दोस्तों <coughs> आता है कि बिंबिसार पंद्रह वर्ष, ध्यान रहे पंद्रह वर्ष की क्या है आयु में इनके पिता ने क्या किया था, इन्हें शासक बनाया था। और आपको बता दें ये बिंबिसार का जो एक नाम मिलता है वो मिलता है दोस्तों श्रेणिक। श्रेणिक क्या मिलता है, इनका ये वास्तविक नाम मिलता है, वास्तविक नाम मिलता है। चलिए तो नॉर्मली चीज़ है आपके आते हैं, श्रेणी के परीक्षा में आया है आपका, ठीक है ना, तो ये थोड़ा सा हल्का सा आपको देखना पड़ेगा। अब इसके बाद दोस्तों <coughs> यहाँ आपको बता दें, आप जब विश्व इतिहास पढ़ोगे तो वहाँ देखोगे एक हैप्सबर्ग और बुरबो वंश है आपका, आपका आधुनिक काल मिलेगा। तो यहाँ विदेशी लेखकों ने तुलना की है, जिस प्रकार हैप्सबर्ग, हैप्सबर्ग यानी कि ऑस्ट्रिया का आपका एक आपका वंश था, और बूर्बो वंश, बूर्बो वंश यानी कि आपका ये फ्रांस का वंश था। जिस प्रकार से हैप्सबर्ग वर्ग वंश ने और बूर्बो वंश ने दोस्तों क्या किया था, आपका वैवाहिक संबंधों के माध्यम से अपनी स्थिति को मजबूत किया, अपनी सीमाओं को सुरक्षित किया। वो आपका <coughs> बहुत पहले आपका क्या है ये बिंबिसार क्या है अपना चुके थे दोस्तों। और ये बिंबिसार ने एक इस समय <coughs> राजनीति में एक दर्शन दिया कि अगर अपनी सीमाओं को दोस्तों सुरक्षित करना है तो जो सीमावर्ती शासक हैं अगर युद्ध नहीं कर सकते तो उनसे वैवाहिक संबंधों द्वारा उनको, उनको सगे संबंधी बना लो तो आपकी सीमाएं क्या हो जाएंगी दोस्तों, ये सुरक्षित हो जाएंगी। तो बिंबिसार के, की उपलब्धियां के बारे में दोस्तों देख रहे हैं तो सबसे पहले अपन आ जाएं इनके वैवाहिक संबंध। वैवाहिक संबंध यहाँ दोस्तों चूँकि वैवाहिक संबंध आपकी परीक्षा में आते हैं, ये थोड़ा सा <coughs> देखेंगे अपन लोग। ये महावग्ग है, ये बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। महावग्ग के अनुसार बिंबिसार के क्या है आपके ये लगभग 500 रानियाँ थीं। महावग्ग के अनुसार क्या है दोस्तों, ये 500 रानी आपको क्या है इनका उल्लेख है मिलता है आपका, रानी पटरानी वगैरह ही होगी। लेकिन दोस्तों ये कुछ लगभग 2-3 विवाह क्या है आपका ये फेमस है आपका। तो क्वेश्चन आता है ये <coughs> जो पहला जो वैवाहिक संबंध हुआ था वो कौन था आपका, तो आपको बता दें पहला जो वैवाहिक संबंध हुआ था वो थी आपकी ये चेटक वैशाली। वैशाली के लिच्छवी राजा चेटक की दोस्तों पुत्री थी और चेटक की पुत्री का नाम था छलना। छलना या कहीं कहीं दोस्तों मिलता है चेलना। यहाँ ध्यान रहे इसी वैशाली के राजा जो चेटक थे, इनकी <coughs> जो बहन थी तिसला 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 का विवाह महावीर स्वामी के पिता से आपका क्या है दोस्तों ये हुआ था। <coughs> और ये तिसला महावीर स्वामी की माता भी थी आपकी ये। तो ये पहला विवाह है दोस्तों वैशाली के <coughs> लिच्छवी राजा राजा चेटक की पुत्री चेलना से क्या हुआ था दोस्तों ये विवाह हुआ था। और आपको थोड़ा सा बता दें, ये जो चेलना से ऐसा बताते हैं कि तीन क्या थे दोस्तों ये पुत्र थे। एक था अजातशत्रु, अजातशत्रु, एक था हल, एक था बेहल। चर्चा आएगी बीच में, कर देंगे बोलो। <coughs> चलिए दूसरा है आपका कौशल, कौशल राजकुमारी, इनका नाम था दोस्तों महाकौशला देवी, महाकौशला देवी। और दोस्तों आपको बता दें जो कौशल के <coughs> जो राजा का वर्णन आता है वो आपका उस समय प्रसेनजित थे। कौशल का राजा का नाम था प्रसेनजित। प्रसेनजित की क्या थी दोस्तों ये बहन थी आपकी। हालांकि महाकौशल का नाम, राजा का नाम ही महाकौशल था, उनकी पुत्री थी महाकौशला देवी। तो दोस्तों ये थी इनकी क्या है दूसरी <coughs> पत्नी थी आपकी। और यहाँ आपको बता दें इनके स्नान और इनके मेकअप के लिए, ठीक है ना, इनके रहने के लिए इनका जो व्यक्तिगत खर्च है दोस्तों उसके लिए क्या हुआ था, ये एक लाख, एक लाख की आय वाला काशी, काशी व उसके आसपास के कुछ ग्राम दोस्तों क्या है ये मिले थे न। ये दहेज में <coughs> दिए जाने का पहला प्रमाण मिलता है कि जब महाकौशला देवी का विवाह बिंबिसार से हुआ था तो इनके महाकौशला देवी के साथ में काशी के कुछ ग्राम मिले थे, जो आपका काशी कहीं भी आता है, काशी भी मिला था आपका ये दहेज में, ताकि इनका क्या है, इनके स्नान, इनका जो <coughs> मेकअप वगैरह है, इनका जो भी है आपका निजी खर्च है वो क्या है आपका, उसको पूरा करने के लिए क्या है दोस्तों ये एक लाख की वार्षिक आय वाला ये काशी ग्राम आपका क्या है दहेज में इन्हें मिला था। अपने यहाँ किसी राजा को दहेज में दिए जाने का दोस्तों ये पहला प्रमाण क्या है आपका स्पष्ट रूप से मिलता है। हालांकि जानते हो आप लोग वैदिक काल में जो स्वैच्छिक दहेज था उसे बहातु बोलते थे, बहातु क्या है दोस्तों उस समय उनको बोलते थे। इसके बाद है दोस्तों जो तीसरा इनका विवाह है वो है क्षेमा। क्षेमा दोस्तों आपको बता दें ये मध्य देश की क्या थी ये राजधानी, सॉरी राजकुमारी थी। मध्य देश की क्या थी आपकी ये राजकुमारी थी। और ऐसा कहा जाता है आपको दोस्तों कि जो क्षेमा थी ना ये बौद्ध धर्म की एक विदुषी महिला थी और ये जो <coughs> कौशल के राजा थे ना प्रसेनजित, प्रसेनजित को इन्होंने बौद्ध धर्म के क्या है शिक्षा भी दोस्तों क्या है दी थी किसने, क्षेमा ने। तो दोस्तों देखिए ये हैं पहला विवाह चलना, फिर महाकौशला देवी, क्षेमा, इस प्रकार से और भी इनके क्या है विवाह है, लेकिन तीन दोस्तों क्या हैं फ़ेमस हैं। और इस प्रकार से क्या है ऐसा महावत महावत टीका मिलता है कि लगभग और भी विवाह किए होंगे और लगभग 500 रानियों का क्या है इनका उल्लेख दोस्तों क्या है मिलता है। अब देखिए यहाँ यहाँ दोस्तों थोड़ा सा इसको वैवाहिक संबंधों को राजनीति से क्या करते हैं अपन लोग जोड़ते हैं, ये क्या है। देखिए जो वैशाली से विवाह हुआ तो वैशाली जो महाजनपद था दोस्तों इस तरफ़ आइए आप, ठीक है ना, वैशाली जो महाजनपद था दोस्तों ये मगध के उत्तर में था। इसका मतलब <coughs> मगध की क्या है ये उत्तरी सीमा क्या होगी दोस्तों, ये सुरक्षित हो गई। और आपको <coughs> बता दें किताबों में स्पष्ट रूप से मिलता है कि वैशाली से क्यों वैवाहिक संबंध किया था, क्योंकि वैशाली की जो लिच्छवी जाति थी, लड़ाका जाति थी दोस्तों आपको बता दें यहाँ की यहाँ <coughs> मगध में आकर के यहाँ विशेषकर गिरिब्रज के, के आसपास आकर दोस्तों क्या करते थे ये लोग लूटते थे। और इसी के कारण आपको बता दें बिंबिसार ने आपको बता दें राजधानी भी बता बनाई थी। पहले राजधानी गिरिव्रज थी, गिरिव्रज से क्या बनाई दोस्तों ये राजगृह के आपकी राजधानी बनाई थी। राजधानी ये राजगृह बनाई थी किसने, बिंबिसार ने क्या है दोस्तों ये राजगृह राजधानी बनाई थी। इसी कारण कि लिच्छवी क्या करते थे आपके, एक बार तो गिरिव्रज में उन्होंने आग लगा दी थी, रात में आकर लूटपाट करते थे। तो कुल मिला के ये उत्तरी सीमा क्या है इन लोगों की क्या हो गई आपके सुरक्षित हो गई, किससे, वैशाली से क्या होगा वैवाहिक संबंधों द्वारा। फिर देखिए ये कौशल <coughs> कौशल से विवाह हुआ तो ये आपका मगध क्षेत्र है, यहाँ कौशल से दोस्तों क्या है विवाह हुआ तो इससे क्या हो गई ये पश्चिमी सीमा भी दोस्तों क्या हो गई आपकी क्या है सुरक्षित हो गई। यहाँ दोस्तों आपको बता दें ये <coughs> इस समय वत्स था, वत्स और कौशल क्या है दोस्त थे, तो इस प्रकार से क्या है ये आपका क्या है ये इनसे भी संबंध क्या हो गए थे अच्छे हो गए। ये, <coughs> ये मध्य पंजाब क्षेत्र यहाँ वैवाहिक संबंध होने से क्या दोस्तों ये भी क्या हो गया इनका सीमा आपका पश्चिमी सीमा क्या है सुरक्षित हो गई। तो कुल मिला के चारों तरफ उन्होंने क्या किया इन्होंने इस क्षेत्र में आपके क्या है वैवाहिक संबंधों द्वारा अपनी सीमा क्या है आपके सुरक्षित कर ली। अब दोस्तों यहाँ है आपका ये अंग, यहाँ क्या है आपका ये अंग। अब ये जो अंग है तो क्वेश्चन आता है कि बिंबिसार की एकमात्र विजय अंग विजय, अंग विजय क्या है दोस्तों ये एकमात्र क्या है आपका ये विजय थी। और यहाँ आपको थोड़ा सा बता दें अंग की राजधानी चंपा थी और अंग का दोस्तों जो राजा था वो था आपका, उसका नाम था बृहद्रथ। और ऐसा बताया जाता है कि बिंबिसार ने अंग पर आक्रमण किया था और अंग को अपने साम्राज्य में मिला लिया था। राजा बृहद्रथ क्या हो गया था दोस्तों ये <coughs> मारा गया था। इसका मतलब क्या है मगध की पूर्वी सीमा क्या है दोस्तों यहाँ तक आपकी क्या है ये <coughs> आगे आपकी क्या है बढ़ गई थी। तो इस प्रकार से क्या है दोस्तों इस ये आपका क्या है बिंबिसार की क्या है आपकी ये उपलब्धियाँ हैं। यहाँ दोस्तों थोड़ा सा आपको <coughs> हमने चर्चा की है बिंबिसार ने क्या है आपका राजधानी परिवर्तन की थी आपकी कहाँ से गिरिव्रज, पहले राजधानी गिरिव्रज से क्या कर ली दोस्तों ये राजगृह क्या क्या हो गई थी इनकी राजधानी आपकी ये हो गई थी। अब आइए दोस्तों अवंती, यहाँ आपको बता दें अवंती जो महाजनपद था ये भी बहुत शक्तिशाली महाजनपद था। और दोस्तों यहाँ का जो शासक था उस समय उसका नाम था आपका ये चंडप्रद्योत।
क्या नाम था? चंड प्रद्योत क्या है आपका ये शासक था। ये बड़ा शक्तिशाली शासक था अवंती का, अवंती महाजनपद का। और आपको बता दें, बिंबिसार ने इससे दोस्ती मित्रता करना ही अच्छा समझा और बिंबिसार बिंबिसार के बहुत अच्छा मित्र था दोस्तों। इसे चंड प्रद्योत को एक रोग हो गया था, पीलिया, या उसे पांडु रोग भी कहते हैं, पांडु रोग या पीलिया। तो ये चंड प्रद्योत के पांडु रोग को ठीक करने के लिए बिंबिसार ने क्या किया था, एक राजवैद्य भेजा था दोस्तों, और उस राजवैद्य का नाम था जीवक। जीवक, ध्यान करना दोस्तों, ये जीवक क्या था, ये राजवैद्य था। कहाँ का? ये मगध का उस समय का क्या है दोस्तों, ये राजवैद्य था। वैसा बताता है कि ये शिशु रोग विशेषज्ञ था, ये चाइल्ड स्पेशलिस्ट था उस समय का। लेकिन ये <clears throat> लगभग सभी आपके क्या है आपका रोग रोग दूर करते थे, तो ये उस समय का राजवैद्य था आपका। और ऐसा बताया जाता है कि यहाँ जीवक राजवैद्य दोस्तों क्या है फेमस था। और इसके अलावा आपका आपको बता दें तो ऐसा एक और आता है, एक प्रसिद्ध वास्तुकार भी वहाँ था, और उस वास्तुकार का नाम था दोस्तों महागोविंद। बिंबिसार ने जब गिरिव्रज से राजगृह राजधानी की थी, बनाई थी, तो उस महागोविंद वास्तुकार था, उसने राजगृह का निर्माण करवाया था, महागोविंद। ये दोस्तों उस समय क्या था, ये वास्तुकार था। यहाँ थोड़ा सा पता था चंपा नगरी के वास्तुकार भी क्या थे आपके महागोविंद थे, फेमस आपके क्या है आर्किटेक्ट उस समय आपके क्या है ये थे। और ये कारण यही आता है कि गिरिव्रज में बज्जी लोग ये लूटपाट करते थे, गिरिव्रज में एक बार आग भी लगा दी, तो इनसे निपटने के लिए, ये करने के लिए इन्होंने क्या है राजगृह को दोस्तों क्या अपनी राजधानी बनाया। और राजगृह <coughs> आपको बता दें इसे बिंबिसार नगरी भी क्या है दोस्तों कहा जाता है। वो बताते हैं कि ये पांच पहाड़ियों से घिरी क्या थी ये राजगृह दोस्तों ये नगरी थी। तो आपका ये राजधानी परिवर्तन भी हो गया, वास्तुकार भी हो गया। अब दोस्तों <coughs> थोड़ा सा सांस्कृतिक परिदृश्य में आते हैं। यहाँ आपको बता दें बिंबिसार के साम्राज्य में क्या थे आपके लगभग बताते हैं अस्सी हज़ार क्या है दोस्तों ये गांव थे। अब यहाँ तो थोड़ा दोस्तों हल्की सी इनके धर्म की चर्चा करते हैं। तो पहली बात बता दें कि ये जो बिंबिसार थे ये सहिष्णु था। कैसा था दोस्तों? सहिष्णु का मतलब कहलाता है कि सभी धर्मों को क्या है आपका ये सम्मान क्या है दोस्तों कहता था। लेकिन मेन इसका जो धर्म था वो बौद्ध धर्म था। और ऐसा बताते हैं कि बौद्ध धर्म से इस सॉरी गौतम बुद्ध से इनकी दो मुलाकातें हुई थी। एक तो ज्ञान प्राप्ति के सात साल पहले गौतम बुद्ध से मिले थे, और आपको बता दें उस समय ये गौतम बुद्ध राजकुमारी थे, लगभग 28 साल के उस समय गौतम बुद्ध थे जब आपका इनकी मुलाकात हुई थी बिंबिसार की और गौतम बुद्ध की। तो एक लाइन में आता है कि बिंबिसार गौतम बुद्ध का मित्र और संरक्षक था। ध्यान करिए, गौतम बुद्ध का मित्र तो क्या था दोस्तों, संरक्षक था। जब पहली मुलाकात गौतम बुद्ध से हुई तो बिंबिसार ने गौतम बुद्ध का कुछ पैसे देने की कुछ पेशकश भी की थी, कुछ धन वगैरह देने की पेशकश की थी। और स्पष्ट मिलता है दोस्तों कि गौतम बुद्ध को सेनापति बनाने का ऑफर भी दिया था, लेकिन उनमें सन्यासी के गुण आने लगे थे गौतम बुद्ध में, उन्होंने ये पेशकश स्वीकार अस्वीकार कर दी थी। दोस्तों।
दूसरी बार <clears throat> गौतम बुद्ध से और बिंबिसार की जो मुलाकात होती है वो बौद्ध धर्म ग्रंथों में स्पष्ट आपका वर्णन है। वो दोस्तों राजगृह में क्या है आपके ये होती है। और आपको थोड़ा सा बता दें, <clears throat> बिंबिसार ने गौतम बुद्ध के रहने के लिए आपको बता दें बेलुवन भी बनवाया था। बेलुवन, बेलुवन एक उद्यान था और गौतम बुद्ध को दान में दिया था। बुद्ध को क्या दिया था दोस्तों? ये बेलुवन <coughs> दिया था। और जो दोस्तों इनका जो राजवैद, राजवैद था ना जीवक, जीवक को भी गौतम बुद्ध की सेवा के लिए दोस्तों भेजा था बिंबिसार ने। तो ये थोड़ा सा क्या है हल्का सा ये ध्यान करिए। और <coughs> यहाँ बता दें आपको एक सोमदंड नामक ब्राह्मण था, सोमदंड सनातन धर्म का ब्राह्मण था आपका ये। तो ये सोमनंद नामक ब्राह्मण को ये जो अंग की राजधानी थी ना दोस्तों चंपा, चंपा, चंपा की संपूर्ण आय दान में दे दी थी किसने? बिंबिसार ने। ये थोड़ा सा ध्यान रखिए। और आपको थोड़ा बता दें ये जैन धर्म को, को का भी क्या कहता था ये महावीर स्वामी का भी आपका क्या है ये सम्मान करता था। तो ये दोस्तों ये <coughs> देखिएगा बिंबिसार के बारे में हमने आपको क्या है काम काम की चीज़ें क्या है आपका ये बड़ी विस्तृत रूप से आपको क्या है ये बता दी हैं। अब इसके बाद आ जाए, आज हम सोच के आए हैं कि आज अजातशत्रु भी क्या है दोस्तों अपन कर लें, तो <coughs> हमारे ख्याल से बिंबिसार के बारे में क्या है ये पूरी दोस्तों क्या है बातें आपकी ये हो गई। अब यहाँ इसके बाद आ, आते हैं अपन लोग अजातशत्रु। अजातशत्रु यहाँ लिखते हैं, फिर चर्चा करते हैं। अजातशत्रु दोस्तों आपको बता दें अजातशत्रु का एक नाम कुणिक भी है। अजातशत्रु ने बिंबिसार की मृत्यु के बाद चार सौ बानवे से 460 बीसी तक <coughs> क्या किया दोस्तों ये शासन किया। यहाँ आपको बता दें अजातशत्रु बिंबिसार की जो पहली पत्नी थी जो वैशाली के लिच्छवी राजा चेटक <coughs> की पुत्री चलना थी, तो चेलना बिंबिसार की सॉरी अजातशत्रु क्या थी दोस्तों ये माता थी। यहाँ हमने लिखा है आपको कि चेलना के तीन पुत्र थे अजातशत्रु, <coughs> हल और बेहल। यहाँ दोस्तों आपको बता दें इस समय वैशाली की एक <coughs> नगर वधु थी, जानते हैं आप आम्रपाली थी, और आम्रपाली ने दोस्तों क्या है आपका ये बौद्ध धर्म क्या है दोस्तों ये ग्रहण कर लिया था। तो ऐसा बताया जाता है कि गौतम सॉरी बिंबिसार का और आम्रपाली का मिलन हुआ था और आम्रपाली से दोस्तों एक पुत्र उत्पन्न हुआ था और उसका नाम था आपका अभय। ध्यान करें, अभय, ये अभय ये बिंबिसार का पुत्र था और आम्रपाली का पुत्र था।
आम्रपाली गौतम बुद्ध की शिष्या भी बन गई थी और नगर वधु थी। उस समय आजकल की आप क्या है, क्या कहें, उस समय आपको बता दें दोस्तों, जो नगर में जिस राज्य में जो सबसे सुंदर स्त्री वगैरह होती थी उसका विवाह आपको क्या है नहीं करवाया जाता था, उसको नगर वधु कहते थे, उसको गणिका भी कह सकते हैं, लेकिन आज के <coughs> गलत अर्थ में उसको नहीं लगाएंगे। वो अपनी कलाओं के माध्यम से क्या है सबका क्या है, कलाओं और नृत्यों के माध्यम से सब सबका क्या है आपका ये मनोरंजन दोस्तों क्या है करती थी। और ये बिंबिसार के भी संपर्क में आम्रपाली आई थी। तो बिंबिसार और आम्रपाली से जो पुत्र उत्पन्न हुआ है दोस्तों वो अभय है आपका, ये भी थोड़ा सा क्या हल्का सा ये देखिएगा। चलिए <coughs> अब इसके बाद आते हैं अपन लोग थोड़ा अजातशत्रु के पास। अजातशत्रु दोस्तों इन्हें पित्त हंता भी कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? पित्त हंता भी दोस्तों क्या है ये कहा गया है। यहाँ आपको थोड़ा बता दें, एक गौतम बुद्ध का चचेरा भाई था, उसका नाम था देवदत्त। देवदत्त ये चचेरा भाई था बुद्ध का। देवदत्त और अजातशत्रु ने षड्यंत्र रचा था। ऐसा कहा जाता है कि देवदत्त <coughs> ने अजातशत्रु को बहका दिया था और देवदत्त के षड्यंत्र के कारण अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार को जेल में डाल दिया, ठीक है ना। तो ये बात सभी स्वीकार करते हैं। जैन धर्म के ग्रंथ और बौद्ध धर्म के ग्रंथ भी दोस्तों स्वीकार करते हैं। बौद्ध धर्म में <coughs> दिव्यादान तो स्पष्ट रूप से कहती है कि अजातशत्रु ने अपने पिता की क्या है आपका ये हत्या कर दी थी आपके। लेकिन जैन धर्म, अजातशत्रु जो कि पहले जैन धर्म का उपासक था, तो जैन धर्म के ग्रंथ है ऐसा नहीं कहते। हाँ, ये जरूर कहते हैं कि अजातशत्रु को उसने गिरफ्तार किया था, कारागार में डाल दिया था। सॉरी, अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार को कारागार में डाल दिया था और बाद में बिंबिसार ने वहीं पर क्या है आपकी ये जहर खा लिया था, ऐसा दोस्तों आता है। लेकिन जो भी है, अजातशत्रु दोस्तों एक राय से सभी मानते हैं, निष्कर्ष रूप से पित्तहंता था। और गौतम बुद्ध के चचेरे भाई देवदत्त जो कि क्या आपका दुष्ट प्रकृति का था, गौतम बुद्ध भी आपका ऐसा कह चुके हैं। गौतम बुद्ध ने भी दोस्तों <coughs> कहा था कि ये जो मगध राज है ये दुष्ट लोगों का संरक्षक और सहयोगी है। इस प्रकार से गौतम बुद्ध ने भी कहा दोस्तों एक बार ये कहा था। चलिए, तो अजातशत्रु पित्तहंता और इनका वास्तविक नाम कुणिक था और अपने पिता बिंबिसार को <coughs> मारकर क्या हो गए थे, ये आपके क्या है दोस्तों ये गद्दी पर बैठे थे। अब अजातशत्रु के बारे में क्या है, इनकी दोस्तों दो उपलब्धियां थोड़ा सा पहले लिखें। सबसे पहले यहाँ जाइए, अजातशत्रु के बारे में चल रहे हैं। यहाँ कौशल से युद्ध, यहाँ जाए दोस्तों, ये क्षेत्र पूरा अजातशत्रु के लिए दे रहे हैं लोग, ये वाला। तो सबसे पहले है आपका कौशल से युद्ध।
ये जो कौशल राज्य है, जिसकी राजधानी श्रावस्ती थी, और जानते हो आप लोग श्रावस्ती में गौतम बुद्ध ने सबसे अधिक उपदेश दिए थे, बाद में चर्चा करेंगे। तो कौशल से युद्ध हुआ, ये कौशल से <coughs> युद्ध हुआ। इस समय दोस्तों जो राजा था वो था आपका ये कौशल का राजा था प्रसेनजित, और ये अजातशत्रु के बीच में क्या है दोस्तों ये युद्ध हुआ था। क्यों हुआ था ये देख लीजिए। देखिए <coughs> अभी हमने बताया है कि अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या की और जैसे पिता की क्या है आपके ये बिंबिसार मारे गए, तो जो <coughs> कौशल की राजकुमारी थी, अजातशत्रु की पत्नी थी महाकौशला देवी, अपने पति के वियोग में क्या हो गई, इनकी मृत्यु हो गई। और दोस्तों जैसी <coughs> इनकी क्या हो गई आपकी मृत्यु होती है, तो फिर दोस्तों क्या होता है उसके बाद ये जो काशी ग्राम जो दहेज में दिया गया था आपको, ये प्रसेनजित ने क्या है दोस्तों ये वापस ले लिया। और ये आपका क्या है भयंकर युद्ध हुआ दोस्तों, दो बार युद्ध हुआ। ऐसा बताते हैं कि <coughs> पहले युद्ध में अजातशत्रु ने प्रसेनजित को हराया और प्रसेनजित ने श्रावस्ती में जाके शरण भी दोस्तों क्या है आपका ये <coughs> ली थी, तो ये ये हो गया। फिर दोबारा युद्ध हुआ और दोबारा युद्ध में क्या हो गया था दोस्तों, अजातशत्रु की क्या है पराजय हुई और प्रसेनजित क्या हो गया जीत गया था। और ऐसा कहा जाता है कि फिर बाद में प्रसेनजित ने अपनी पुत्री बजीरा का विवाह, क्या हो गया दोस्तों, ये ये पुत्री थी और पुत्री का नाम था बजीरा, तो ये बजीरा का विवाह किससे कर, कर दिया था, विवाह किया था आपका ये अजातशत्रु से क्या है दोस्तों ये कर दिया था, ध्यान रहे। और जो काशी दहेज में से जो वापस ले लिया था, काशी क्या है दोस्तों ये पुनः दहेज में दे दिया गया। इसका मतलब काशी से दो विवाह निपटे। एक विवाह है जब इनकी बहन का विवाह हुआ था, कौशला देवी का दोस्तों क्या है विवाह हुआ था, तब भी काशी ग्राम <coughs> दहेज में दिया गया था। और फिर जब इनने अपनी पुत्री बजीरा का विवाह अजातशत्रु से कर दिया तो दोबारा काशी ग्राम क्या है दहेज में दोस्तों ये दे दिया था। तो इस प्रकार से क्या है ये <coughs> कौशल से युद्ध भी आपको अजातशत्रु से क्या है दोस्तों ये करना है। और फिर आपको बता दें, फिर प्रसेनजित की मृत्यु के बाद चूँकि कौशल राज्य का भांजा भी था और दामाद भी था, तो बाद में क्या हो गया विदूरभ के बाद आपका क्या है कौशल क्षेत्र वगैरह क्या हो गया था मगध साम्राज्य में क्या हो गया था दोस्तों ये शामिल आपका क्या है ये हो गया था। तो इस प्रकार से क्या है आपका ये कौशल से युद्ध। फिर अजातशत्रु के एक दूसरा करेंगे दोस्तों ये वैशाली से युद्ध, वैशाली से युद्ध। जानते हैं आप लोग वैशाली एक <coughs> गणराज्य था और आपको ये भी पता है कि वैशाली में जो गणराज्य था सात हज़ार सात सौ सात राजा थे, सर्वसम्मति से ही दोस्तों क्या है कि ये निर्णय लिए जाते थे। <coughs> ये वैशाली उत्तरी क्षेत्र में दोस्तों क्या है आपका ये पड़ता था।
और ये वैशाली को इस प्रकार से हरा नहीं सकते थे। और ऐसा बताया जाता कि पहले जब वैशाली के ऊपर आक्रमण हुआ था तो अजातशत्रु की सेना बुरी तरह क्या हुई दोस्तों, पराजित हुई थी, ऐसा भी आपका क्या है उल्लेख मिलता है। और लेकिन और गौतम बुद्ध से इन्होंने प्रार्थना की थी कि क्या किया जाए। गौतम बुद्ध ने एक शब्द कहा था कि एकता में ही शक्ति है। तो इस प्रकार से क्या है दोस्तों, ये आपका <coughs> वैशाली से युद्ध जब हुआ तो दोस्तों यहाँ याद करना पड़ेगा कि इनके एक मंत्री था अजातशत्रु का, उस मंत्री का नाम था दोस्तों वत्साकार और एक था सुनिधि। सुनिधि इनको दोस्तों फूट डालने के लिए भेजा था। इन लोगों ने क्या है दोस्तों जाके वहाँ फूट डाली थी। तो आपको बता दें जो बस्साकार हैं ये तो वहाँ इस प्रकार से क्या है इसने षड्यंत्र रचा कि वहाँ पे क्या हो गया था दोस्तों, ये मुख्य न्यायाधीश ही बन गया था। कहाँ का? वैशाली गणराज्य का दोस्तों क्या है ये मुख्य न्यायाधीश भी बन गया था। कौन? बस्साकार। और इसने इन लोगों ने तीन साल में, विशेषकर बस्साकार था, तीन साल में दोस्तों क्या है फूट डलवा दी और फिर वैशाली से दोस्तों क्या है युद्ध हुआ। और जब वैशाली से युद्ध हुआ तो दोस्तों वैशाली बुरी तरह क्या है आपका ये हारा। और इस समय दो अस्त्र शस्त्रों का उपयोग किया था अजातशत्रु ने, एक था रथ मूसल, रथ मूसल और एक था दोस्तों महाशिलाकंटक, महाशिलाकंटक। दोस्तों परीक्षा में आते हैं ये एक एक चीज़ परीक्षा में आपकी क्या है दोस्तों <coughs> ये आई है आपकी रथ मूसल महाशिलाकंटक आपके आए हैं। यहाँ आपने देखा होगा इस समय दो तीन साल पहले एक पिक्चर आई थी बाहुबली, उसमें चलता है कि एक लोहे का रथ चलता है चारों तरफ क्या है आपके तलवार <coughs> टाइप की रहती है, रथ में कुशिया टाइप के लगे रहते हैं, वो जैसे गुजरता था तो दुश्मनों को फाड़ते हुए जाता था, वो रथ मूसल था आपका। महाशिला कंटक का मतलब कोई बड़े बड़े पत्थर शिलाएं फेंकने वाली क्या है आपकी मशीन थी। तो उस समय ये पहली बार इतिहास में इन दो अस्त्र शस्त्रों का क्या है दोस्तों अजातशत्रु ने क्या है आपका उपयोग किया था। तो ध्यान करना पड़ेगा कौन फूट डालने के लिए गया था, बस्साकार सुनिधि <coughs> फूट डाली थी, तीन साल में सफल हो गए थे। वैशाली को दोस्तों जीतने में सोलह साल लगे थे। पहले अजातशत्रु असफल हुआ था, फिर धीरे धीरे षड्यंत्र हुआ, फिर आपका युद्ध हुए। और यहाँ आपको <coughs> बताना ये संत थे उस समय, तत्कालीन संत थे मक्खलीपुत्र गोसाल, मक्खलीपुत्र गोसाल थे दोस्तों। तो मक्खलीपुत्र गोसाल ने इस वैशाली के युद्ध को अपनी आंखों से दोस्तों क्या किया था, ये जीता था। ये थोड़ा सा ध्यान किए कीजिएगा, बाद में हम आपको ये <coughs> छठ दर्शन बताएंगे तो हाँ मक्खलपुत्र गोसाल बारी क्या है थोड़ा सा ये चर्चा करेंगे, जैन धर्म बौद्ध धर्म को वहाँ चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल क्या है इतना थोड़ा सा का ये देखिए। तो दोस्तों अजातशत्रु के लिए <coughs> ये हो गया। यहाँ थोड़ा सा कभी कभी आता है कि वैशाली से युद्ध क्यों हुआ, कारण क्या थे। तो आपको बता दें वैशाली इनके नाना थे अजातशत्रु के। युद्ध क्यों किया? यहाँ अजातशत्रु के दोस्तों पत्नी का नाम भी पद्मावती मिलता है और एक पुत्री का नाम भी पद्मावती मिलता है। तो बताते हैं कि पत्नी पद्मावती के बहकावे में आकर के इसने क्या किया था, वैशाली पर आक्रमण किया था, उससे युद्ध करने की ठानी थी। और सबसे मेन कारण ये था, जो आर्थिक कारण था कि जो गंगा घाटी, ये जो गंगा घाटी है आपकी, ये ये वाला क्षेत्र, ये इस क्षेत्र पर क्या है अधिकार करना चाहता है कौन, अजातशत्रु। तो आर्थिक कारण तो था ही, एक कारण और था कि ये आपका गंगा घाटी में आपके हीरे की खाने थी उस समय थी, ठीक है ना, जो भी है आपका आता है ऐसा उल्लेख। और दोस्तों एक कारण और था कि ये जब ये <coughs> बिंबिसार की मृत्यु हो गई थी ना, तो बिंबिसार के जो छलना से जो उत्पन्न पुत्र थे आपके हल और बेहल, ये दोस्तों एक अठारह लड़ियों का मोती मणियों का जो हाथ था वो ले गए थे हल बेहल। और एक हाथी था दोस्तों, हाथी का नाम था सेनांग, सेनांग। ये हाथी भी क्या है ये लोग ले गए थे, मतलब अपने नाना के यहाँ चले गए थे। कहाँ? चेटक के यहाँ। तो नाना के यहाँ क्या हो गए दोस्तों, ये चले गए थे हल और बेहल, और ये मतलब अजातशत्रु के भाई। तो अजातशत्रु को एक बहाना चाहिए था। और आपको बता दें ये हाथी था जो सेनांग हाथी था, इसकी विशेषता थी कि ये जो राजसी महिलाएं थी, जो रानियाँ वगैरह थी, और जो राजमहल जो महिलाएं थी, अपनी सूंड में पानी भर करके उनके ऊपर क्या है छिड़काव दोस्तों ये करता था। ये सेनांग हाथी बहुत ही अधिक क्या है आपका प्रशिक्षित था आपका ये, तो फेमस हाथी था। तो सेनांग हाथी मंगवाने के लिए, अपने दोनों भाइयों को बुलाने के लिए, अठारह मोती <coughs> लड़ियों वाला मोती का हार मिलाने वापस बुलाने के लिए ये उसने क्या है तात्कालिक कारण क्या है ढूंढा था वैशाली पर आक्रमण करने के लिए। किसने? अजातशत्रु ने। लेकिन मेन आक्रमण क्या था, गंगा घाटी पर अधिकार करना है क्या है दोस्तों, ये मेन इसका क्या था आपका ये उद्देश्य रहा था। अब इसके बाद दोस्तों आ जाइए कि <coughs> अजातशत्रु ने आपको बता दें ये जो पाटलिपुत्र था ना, तो पाटलिपुत्र में दोस्तों एक दुर्ग बनवाया था। यहाँ पाटलिपुत्र उस समय स्थापना नहीं हुई थी, तो पाटली ग्राम में एक दुर्ग का दोस्तों क्या है निर्माण करवाया था। किसने? अजातशत्रु ने। और दुर्ग का निर्माण इसलिए करवाया था, वहाँ पाटली ग्राम बाद में पाटलिपुत्र बना, आएंगे आगे। तो ये दुर्ग का निर्माण इसलिए करवाया था क्योंकि ये आपको बता दें ये चंड प्रद्योत से बहुत डरता था। चंड प्रद्योत आपको बता दें ये हस्ती युद्ध का विशेषज्ञ था, उस समय हस्ती कला का विशेषज्ञ था और बिंबिसार का तो मित्र था, लेकिन आपका ये कहीं ना कहीं ये जो आपका अजातशत्रु है ये अवंती नरेश चंड प्रद्योत से भय खाता था। तो चंड प्रद्योत के भय के कारण इसने क्या किया था, पाटली <coughs> ग्राम में एक दुर्ग का दोस्तों क्या है निर्माण करवाया था, ऐसा उल्लेख आता है। और इस दुर्ग का उद्घाटन करने के लिए गौतम बुद्ध को आमंत्रित भी दोस्तों किया था। और गौतम बुद्ध ने क्या है उस स्थान पर खड़े होकर के भविष्यवाणी भी की थी कि ये स्थान, यह दुर्ग, यह पाटली ग्राम एक समय भारत का राजनीतिक क्षेत्र में नेतृत्व करेगा। इस प्रकार से क्या है दोस्तों गौतम बुद्ध ने उस समय भविष्यवाणी भी क्या है की थी। यहाँ आपको बता दें अजातशत्रु पहले जैन धर्म का <coughs> उपासक था।
उसके बाद पहले जैन धर्म का उपासक था, फिर बाद में गौतम बुद्ध का क्या हो गया था, उपासक दोस्तों क्या है आपका ये हो गया था। और अजातशत्रु के समय <coughs> आपको थोड़ा बता दें, गौतम बुद्ध की को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, मतलब गौतम बुद्ध की क्या है आपके दोस्तों ये मृत्यु हुई थी। तो इसके समय अजातशत्रु के समय आपको बता दें ये पहली बौद्ध संगीत भी हुई थी ये राजगृह में। राजगृह में पहली <coughs> क्या हुई थी दोस्तों, ये बौद्ध संगीत भी हुई थी और आपका ये चार सौ तिरासी बीसी में हुई थी। और इसी समय गौतम बुद्ध क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी। महाकश्यप दोस्तों क्या थे, इसके अध्यक्ष थे <coughs> और विनय पिटक और सुत्त पिटक की रचना दोस्तों इसी पहली बौद्ध संगीत में क्या है आपका ये हुई थी। तो इस प्रकार से पहली बौद्ध संगीत का भी क्या है दोस्तों <coughs> अजातशत्रु ने आपका ये आयोजन क्या है इस समय किया था। तो ये दोस्तों अजातशत्रु क्या हो गई, कुछ उपलब्धियाँ वगैरह क्या है आपके ये हो गई। अब इसके बाद दोस्तों इसी हर्यंक वंश का एक शासक और अपन लोग करेंगे और उस शासक का नाम है आपका ये आ, ये उदायन। <coughs> उदायन ये थोड़ा सा आपको बता दें, ये जो हर्यंक वंश है ना दोस्तों, ये पितृहंताओं का वंश है, पितृहंताओं का वंश। ऐसा कहा जाता है कि सभी राजा जो बने अपने पिता को की हत्या करके ही राजा क्या है आपके ये बने थे, तो इस कारण से इस वंश बदनाम हो गया। तो ये हर्यंक वंश को पितृहंताओं का वंश भी कहा जाता है। वही वंश जो <coughs> आपको बता दें नाग कुल की एक शाखा थी। आपको बता दें ये नाग कुल की क्या थी, ये एक शाखा थी हर्यंक वंश, बिंबिसार नाग नाग वंश से संबंधित आपका दोस्तों था, ठीक है ना। तो ये आपका क्या है, ये पितृहंताओं का क्या है आपका वंश था। तो यहाँ बताया जाता है कि जिस प्रकार अजातशत्रु ने अपने <coughs> पिता को मारकर गद्दी प्राप्त की, उसी प्रकार से ऐसा उल्लेख आता है कि ये जो उदायन है, अब आइए उदायन, उदायन, उदायन दोस्तों ये तीसरा राजा था और ये उदायन का जो समय स्टार्ट होता है ये आपको बता दें चार सौ बासठ से चार सौ चालीस बीसी के आसपास क्या है इनका समय स्टार्ट होता है। और <coughs> ऐसा बताया जाता है कि उदायन अजातशत्रु भी अपने पुत्र उदायन के द्वारा क्या है आपका ये मारे गए थे। यहाँ आपको थोड़ा बता दें उदायन जैन धर्म का उपासक था। उदायन क्या था आपका ये <coughs> जैन धर्म का क्या है दोस्तों ये ये उपासक था। और इसके बारे में क्वेश्चन आता है सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या थी? सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि ये थी आपकी ये पाटलिपुत्र की स्थापना, कुसुमध्वज पाटलिपुत्र की स्थापना। यही क्वेश्चन क्या है दोस्तों सबसे ज़्यादा आता है। कैसे ये <coughs> पाटलिपुत्र की स्थापना, और पाटलिपुत्र को दोस्तों क्या है ये राजधानी भी क्या है इसने बनाई थी। पाटलिपुत्र क्या बनाई थी? राजधानी। तो आता है कि पाटलिपुत्र गंगा और सोन और एक नदी और दोस्तों गंडक। तो यहाँ आती है दोस्तों ये गंगा, ये ये गंगा। यहाँ से जाती दोस्तों मध्य प्रदेश से ये सोन और ऊपर से आती दोस्तों नेपाल तरफ़ से गंडक। तो ये गंडक नदी है, ये दोस्तों ये सोन नदी है और ये <coughs> क्या है, ये आपकी गंडक है। तो गंगा और सोन और <coughs> गंडक के संगम पर दोस्तों उदयन ने इसका उदयभद्र नाम भी मिलता है। पाटलिपुत्र नगर की क्या है आपकी स्थापना की दोस्तों, और यही पाटलिपुत्र नगर की दो नौ सौ वर्षों तक प्राचीन भारत की से राजधानी होने का क्या है दोस्तों गौरव प्राप्त है। और जो अजातशत्रु के समय गौतम बुद्ध ने भविष्यवाणी की थी, भविष्यवाणी क्या है बाद में सफल भी सिद्ध हुई दोस्तों। ये पाटलिपुत्र वही आपका क्या है ये वो था, राजधानी क्या है बनाई गई थी। यहाँ <coughs> दोस्तों आपको बता दें, क्वेश्चन है मगध साम्राज्य की राजधानी तो पहले गिरिवज थी। गिरिवज से राजधानी बनाई पांच पहाड़ियों के बीच में जो एक शहर बसा करके राजगृह, राजगृह बनाई किसने, बिंबिसार ने। ये वैशालियों से संघर्ष से बचने के लिए बनाई थी। यहाँ दोस्तों जो पाटलिपुत्र राजधानी जो बनाई थी ये <coughs> अवंती से संघर्ष कर, से बचने के लिए क्या है दोस्तों ये बनाई थी, ताकि अवंती से क्या है ये थोड़ा सा क्या है आपका ये थोड़ा सा निपटा जा सके। यहाँ आपको बता दें मगध और अवंती के बीच मध्यस्थ का काम वत्सराज क्या है करता था आपका ये। और आपको बता दें वत्सराज उदयन था बिंबिसार और अजातशत्रु के समय। तो उदयन ने क्या है मध्यस्थता की थी, मतलब वत्स के कारण ये क्या है आपका आपस में क्या है संघर्ष नहीं दोस्तों क्या है आपका ये कर पाए थे। तो इस प्रकार से क्या है <coughs> उदयन का सबसे महत्वपूर्ण काम था, जैन धर्म को उपासक था, पाटलिपुत्र नगर क्या है दोस्तों स्थापना करना, और ये राजधानी बनाई थी गंगा सोनो गंडक के संगम पर क्या है दोस्तों ये पाटलिपुत्र क्या है आपका ये स्थापना भी करवाई थी किसने, उदयन ने, जो हर्यंक वंश का दोस्तों क्या था तीसरा राजा था आपका। तो बिंबिसार हो गए दोस्तों, अजातशत्रु हो गए, उदयन हो गए। अब इसके बाद दोस्तों ये ऐसा बताते हैं कि उदयन के तीन पुत्रों ने शासन किया, अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक, और ऐसा बताते सभी आपके क्या है बाद में धीरे धीरे आपके क्या है मारे गए। और अंतिम राजा था नाग दशक, दशक या इसको दर्शक भी कहते हैं, <coughs> नाग दशक की हत्या इसके ही योग्य अमात्य <coughs> शिशुनाग ने करके बाद में शिशुनाग वंश की क्या है दोस्तों स्थापना की थी। तो दोस्तों हमने क्या किया, आज कोशिश की है कि अच्छे से बेहतर तरीके से क्या हो जाए आपके लिए हर्यंक वंश दोस्तों क्या है आपका ये पूरा हो जाए। तो जल्दी से पाँच मिनट में अपन क्या कहते हैं हर्यंक वंश को फिर से क्या कहते हैं दोस्तों दोहराते हैं। तो सबसे पहले आइए ये देखा अपन ने छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध साम्राज्य का उत्कर्ष, और मगध साम्राज्य के उत्कर्ष में तीन वंशों का योगदान दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, ये पूरा चालीस मिनट का आपको पाँच मिनट बता रहे हैं हम आपको। हर्यंक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश। हर्यंक वंश का टाइम ये है, शिशुनाग का टाइम ये है और नंद वंश का समय ये है। हर्यंक वंश का पहला शासक बिंबिसार, अंतिम नागदशक। शिशुनाग वंश का पहला शिशुनाग, अंतिम नंदीवर्धन। नंद वंश का पहला महापद्मनंद और अंतिम नौमा घनानंद। फिर दोस्तों यहाँ अपन लोग कि ये मगध कहाँ था, तो दक्षिणी बिहार में था। सब सबसे पहले अथर्ववेद में मगध का क्या है दोस्तों उल्लेख हुआ है। विराट छत्तीस अथर्ववेद में कहा गया है। ये जो मगध स्थान था, ये मगध आपका, इसके उत्तर में दोस्तों गंगा थी, दक्षिण में विंध्य पर्वत श्रेणियाँ थी, पश्चिम में सोन नदी बहती थी, पूर्व में चंपा नदी दोस्तों होती थी जो अंग की राजधानी थी, और नदी भी थी चंपा, तो चंपा <coughs> नदी क्या है आपका बहती थी। तो इस प्रकार से अपने सीमाओं को क्या कर दिया दोस्तों, ये बांध दिया। इसके बाद फिर क्या है, फिर अपन आए मगध का संस्थापक कौन था, बृहद्रथ था। ये पौराणिक राजा आपका द्वापर युग में बृहद्रथ और जरासंध दोस्तों मगध के राजा आपके क्या है मिलते हैं। ये ऐसा बताते हैं कि जो गिरिबज की, की राजधानी जो बनाई थी वो आपका बृहद्रथ ने क्या है दोस्तों ये बनाई थी। तो पहले इनकी राजधानी गिरिबज थी, बाद में बिंबिसार ने राजगृह बनाई और दोस्तों उसके बाद फिर क्या है आपका ये उदयन ने पाटलिपुत्र राजधानी बनाई। तो चलिए दोस्तों यहाँ हर्यंक वंश 540 से पाँच चार सौ बारह बीसी है। हर्यंक वंश नागकुल की एक शाखा थी। कौन से वंश की थी दोस्तों? ये नागकुल, नाग कुल की एक क्या है शाखा थी। हर्यंक वंश का संस्थापक बिंबिसार था। बिंबिसार के पिता भट्टी थे। 540 से पाँच चार सौ बानवे, यानी कि आप, आप तो इतना ध्यान कर लीजिए, बिंबिसार ने क्वेश्चन आता है कि कितने सालों तक शासन किया, तो बावन वर्षों तक दोस्तों क्या है शासन किया। पंद्रह वर्ष की आयु में बैठ गए। सेने की भी इनका दोस्तों वास्तविक नाम आता है, पिता का नाम भट्टी कम आता है। वैवाहिक संबंध पाँच सौ रानियाँ। पहला वैवाहिक संबंध दोस्तों आता है परीक्षा में, छेलना थी या चलना थी, लिच्छवी राजा चेटक की क्या थी दोस्तों पुत्री थी, और इनसे अजातशत्रु हल्ल बेहल आपके क्या है पुत्र उत्पन्न हुए थे आपके। फिर इसके बाद कौशल की राजकुमारी महाकौशला <coughs> थी और ये काशी दहेज मिला था पहली बार। महाकौशली, महाकौशला देवी के निजी खर्च के लिए दोस्तों उस समय मिला था, बहुत बड़ी बात है। छः माह मध्य देश की राजकुमारी थी, बौद्ध धर्म की बहुत अच्छी आपकी क्या है ज्ञाता थी, और कौशल के राजा प्रसेनजित को इन्हें बौद्ध धर्म की शिक्षा भी दी थी। किसने दोस्तों? छः माह ने। इनकी एकमात्र विजय दोस्तों अंग विजय है, और अंग की राजधानी क्या थी आपकी चंपा थी। चंपा की संपूर्ण आय इन्होंने आपको बता दें एक ब्राह्मण सोमदंड को कहे दान में दोस्तों ये दे दी थी। चलिए ये हो गया। इसके बाद दोस्तों अपन आए हैं कि अवंती से क्या संबंध थे इनके। अवंती के राजा चंद्र प्रद्योत से अच्छे संबंध थे, इनका दोस्त था। अपने राज में जीवक को पांडुरोग ठीक करने के लिए चंद्र प्रद्योत के पास भेजा था, ठीक भी हुआ था। इसी जीवक को गौतम बुद्ध की सेवा के लिए भी दोस्तों क्या है आपका भेजा था। गौतम बुद्ध से दो मुलाकातें ये भी दोस्तों क्या है आपका हो गई।
इन्होंने गिरिबज, बिंबिसार के बारे में चल रहे, इन्होंने गिरिबज से राजगृह, राजगृह दोस्तों राजधानी बनाई और जो आपके महागोविंद वास्तुकार थे उन्होंने राजगृह का क्या है दोस्तों ये निर्माण किया था। राजगृह में ही दोस्तों <coughs> बिंबिसार ने गौतम बुद्ध के रहने के लिए उद्यान बनवाया था, दान में दिया था, उसका नाम था बेलूवन क्या था आपका दोस्तों ये उद्यान था। ये भी क्या है आप लोग यहाँ पर हल्का सा ये देख चुके हैं। एक इनका पुत्र का नाम दोस्तों अभय है। आम्रपाली जो वैश्या थी, जो नगर वधु थी, आम्रपाली और बिंबिसार से उत्पन्न दोस्तों क्या है एक पुत्र था, उसका नाम क्या था दोस्तों अभय था। आम्रपाली बौद्ध धर्म की आपकी क्या है उपासक थी, बाद में अभय भी बौद्ध धर्म का उपासक था आपका। चलिए दोस्तों तो ये हो गया। <coughs> इसके बाद अपन लोग अजातशत्रु आए, पित्तहंता के पास आए। <coughs> मूल नाम कुणिक था, पित्तहंता भी दोस्तों बोलते हैं। कहते हैं कि गौतम बुद्ध के चचेरे भाई देवदत्त के बहकावे में आकर के इसने अपने पिता बिंबिसार को गिरफ्तार करके कारागार में डाल दिया और यातना देकर मार दिया, ऐसा बौद्ध धर्म के ग्रंथ कहते हैं, इसलिए पित्तहंता था। जैन धर्म के ग्रंथ कारागार में डालने की बात कहते हैं, लेकिन स्वयं बिंदुसार ने जहर खा लिया था, ऐसा जैन धर्म कहते हैं, लेकिन पित्तहंता ये था। चलिए दोस्तों तो ये हो गया। अजातशत्रु के समय, अजातशत्रु आपको बता दें पहले जैन धर्म का उपासक था, बाद में बौद्ध धर्म का उपासक हो गया था। अजातशत्रु के समय की सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक उपलब्धि है वैशाली से युद्ध दोस्तों। वैशाली <coughs> कि इनकी माँ थी, इनके नाना लोग थे। वैशाली चूँकि नहीं जीत पाए थे तो इसने आपका गौतम बुद्ध के पास गए थे। और <coughs> आपको बता दें जो भरहुत का स्तूप है, भरहुत के स्तूप की बेस्टनी में ये इस प्रकार से आता है कि भगवतो वंदिते, कि अजातशत्रु भगवतो मतलब गौतम बुद्ध की वंदना कर रहा है। तो इस प्रकार से क्या है ऐसा बताया गया है कि अजातशत्रु आपके क्या है गौतम बुद्ध के पास गया था और ये वैशाली की शक्तिशाली होने का कारण पूछा था तो उन्होंने बताया था कि उनकी एकता में ही शक्ति है। तो बाद में फिर बत्सा का ध्यान करें दोस्तों, आता है बत्सा का सुनील को फूट डालने के लिए अजातशत्रु ने कहाँ भेजा, वैशाली के है आपका ये भेजा था। और उसके बाद फिर क्या है <coughs> इन लोगों ने फूट डाल दी। तीन साल लग गए थे, हालांकि इसको वैशाली को जीतने में सोलह साल लग गए थे। बत्साकार ने उनका विश्वास जीत करके वैशालियों का, बज्जियों का आप क्या हो गया था, मुख्य न्यायाधीश बन गया था। फूट डाली गई, युद्ध हुआ और रथ मूसल और महाशिला कंटक ऐसे दो आधुनिक अस्त्र शस्त्र यह उस समय दोस्तों पहली बार क्या है आपके उपयोग किए थे <coughs> अजातशत्रु ने। कारण बता ही चुके हैं, कौशल से युद्ध हुआ था, बाद में विवाह हुआ। यहाँ दोस्तों और बता दें, अजातशत्रु ने अपनी पुत्री पद्मावती का विवाह वत्सराज उदयन से किया था। यहाँ ध्यान रखें, हमने बताया था आपको कि पद्मावती अजातशत्रु की पत्नी का नाम भी था और पद्मावती <coughs> अजातशत्रु की पुत्री का भी क्या है दोस्तों नाम था। तो अपनी पुत्री पद्मावती का विवाह क्या है वत्सराज दोस्तों क्या है उदयन से क्या है इसने किया था।
चलिए, ये भी ऐसा <coughs> आपका क्या है, ये आता है, तो ये अपन करेंगे, बाद में देखेंगे। फिलहाल क्या है, इतना आपका ये हो गया। फिर इसके बाद दोस्तों ये तीसरा राजा आया, आपके उदयन आया। उदयन की एकमात्र <coughs> जो है आपका वो पाटलिपुत्र की स्थापना है, राजधानी बनाना है, ठीक है ना, ये हो गया। तो इस प्रकार से क्या है, हमने अजातशत्रु के बारे में और बिंबिसार के बारे में, यानी कि हर्यंक वंश के बारे में क्या दोस्तों ये विस्तृत और मैप के माध्यम से क्या बताने की है दोस्तों कोशिश की है। तो आशा ही नहीं, पूरा विश्वास है कि ये आपको समझ में आया होगा। इसको टॉपिक को अच्छे से थोड़ा सा देखिए, हमारे वीडियो को भी दोस्तों कम से कम दो बार देखिए, और आपको गारंटी देते हैं कि आपको बेहतर तरीके से क्या है ये समझ में आएगा। तो दोस्तों इसी के साथ हमें इजाज़त दें, अगले टॉपिक में हम आपको शिशुनाग वंश और नंद वंश दोनों ही समाप्त करेंगे। तो तब तक के लिए इजाज़त दें और अगली वीडियो में पुनः मुलाकात होगी। नमस्कार, जय हिंद।